Hello Everyone, आज की सुटिय में हम बात करेंगे आपकी जो OTR ID बनती है रजस्थान की नुशार One Time Registration ये हम कैसे करें Complete इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि आपको OTR ID कैसे कैसे हम बना सकते हैं यदि आपके पास आधार कार्ड में Mobile Number Activate नहीं है तो वो भी कैसे कर सकते हैं यदि Activate है तो वो भी कैसे कर सकते हैं Complete इस वीडियो में बताऊँगा आपको आपकी नई OTR ID हम कैसे Create कर सकते हैं नई SSID भी कैसे Create करेंगे माँ आपको पहले तो इसमें SSID बता दूगा नई SSID कैसे बनाएंगे फिर उसमें उसके बाद में नई OTR ID हम कैसे Complete करें यह देडिटिंग करना हो तो वो भी कैसे करेंगे Complete इस वीडियो में बताऊँगा Google के Home Page से Website Open करके दिखा दूँगा उसमें OTR ID हम कैसे Fill करेंगे फिर उसके बाद में आपको जो भी form फिल करना होगा रास्तान का वो फिल अच्छे से करने में कोई दिक्कत नहीं होगी आपको Complete इस वीडियो में बता दूगा नमस्कार दोस्तों आपका अपका अपना YouTube चैनल करेंगे इस वीडियो में आपको बता हुआ नहीं OTR ID हम कैसे करें नहीं SSO ID कैसे Create करेंगे तो जब हमने Google का Homepage भी खोल लिया है यहां पर हमें लिख लेना होगा ठीक है जैसा कि हम बात करेंगे यहां पर यहां पर जैसे हम टैब करेंगे उसके सामने आपके सामने किस तरह का इंटरेफेस ओपन होगा वो यहां पर देख सकते हैं रजस्तान सिंगल साइन ठीक है यहां पर देख सकते हैं इस वेबसाइट को यहां से माँ उपन कर लेंगे तो यहां से हम जैसे ओपन करेंगे उसक आपके सामने उपन होगी इसके बाद में यहां पर देखेंगे आपकी SSID नई ID कैसे कर सकते हैं यहां पर आपको कुछ एक डिटिल यहां पर देखने को नहीं मिलेंगे ठीक है यहां पर देखेंगे हम login ठीक है यहां पर आपको login का option मिलेगा यहां से registration का यदि आप first time पर विजिट कर रहे हैं तो यहां पर registration करें ठीक है यहां पर registration करेंगे फिर registration करने के बाद में क्या option होगा वो भी यहां पर देख लेंगे तो यहां पर आपको कुछ एक डिटील देखने को मिल जाती है जैसे यहां पर देख सकते हैं bunun फीजञन अधियों गूर्मेट टंप लोज यहां पर इस तरह से डिटील आपको देखने को मिल जाएँगे ठीक है आपको जना अधार का option देखने को मिल जाएदा यहाँ पर देख पाएंगे Only for residents of Western State India से वो ही अपनों फोम परवाएंगे यानि जो यहाँ पर है आल अधर के लिए यहाँ पर option मिलेगा आपको Google का option ठीक है यहाँ पर आप जैसे Google पर टैब करेंगे यहाँ पर ठीक है Google पर हम टैब कर लेते हैं जैसे हम टैब करेंगे तो automatic हमारा option चला जाएगा email ID वाली option पर जैसे हम Gmail ID को account यहाँ से open कर लेते हैं यहाँ पर इस तरह से आपको अपनी Gmail ID यहाँ पर automatic देखने को मिल जादे हैं यहाँ से ठीक है यह देखने के बाद में यहाँ पर हम जैसे इस पर टैब करेंगे यहनी इस पर दबाएंगे फिर यहाँ पर जैसे यहाँ पर दबाने के बाद प्रेस करने के बाद अपको password का option देकने को मिल जाएगा गाईज हम वहाँ पर अपनी email ID का जो password होगा वो password फिल करेंगे फिल करने के बाद में जैसे हम submit कर देंगे यहां से ठीक है यानि जैसे हम submit करेंगे submit को अपसे देखने को मिल जाएगा आपको guys वहाँ पर ठीक है जैसे submit करने के बाद में आपको automatically एक नया pop-up open हो जाएगा पर हम पासड़ आपर फिल करेंगे जैसे जैसे वह बनने के बाद में ust should कर देंगे जैसे वह बनने के बाद harmony ऊसरे परThese password को करने नोट कर लेंगे ठीक है उसको बाद में submit कर देंगे submit करने के बाद में फिर वही तहम उस PC बेढ़ों पहुंच जाते है वहां पर पर उसी साइड पर पहुंचने के बाद में हम क्या करेंगे यहां पर आपको लोग इन को आफिसन देखने को मिल जाएगा गाइज यहां पर इमस लोग इन वाले पोस्टन पर टैप कर लेंगे जैसे हम टैप करेंगे तो आपकी सामें कुछ एक तरह की इंटरिफेस खोले जा पर तो हम अपनी SSID जो हमने बनाई है वो SSID यहां पर फिल कर यहां पर टाइप कर देंगे कपिट लेक्सरों में ठीक है अगला उपस्टन हमारा यहां पर पासवड का ठीक है हमने जो पासवड नया पासवड बनाया है वो यहां पर पासवड फिल कर देंगे उसके बाद मे यहां पर fill करेंगे फिर हम login कर लेंगे तो यहां पर इस तरह से हम करेंगे जिदि आपके पास pass word miss हो गया बूल गया है वो कैसी कर सकती है यहां से यहां से अपनी SSID फोरगूट करनी है SSID multiple है तो यहां से multiple check करेंगे यह second option यह पास्ट्वाट करेंगे यहां से इसको आइटिफाय कर लेंगा अपना एडी कोड़ी नेक्स्ट में यह करने के बाद में जैसे हम यहाँ पर फोर्गोट पर करेंगे तो उसके बाद में क्या उप्सन होगा है यहां पर में आपको दिखा देता हूं गाइज फोर्गोट आले पर जैसे हम टैप करेंगे तो आपको SSID और वानी आपको फोरकूट करना किसे email से करना है मॉबाइल से करना है जैसे भी आपको करना चाहें उसी किन रसार उसी को select करेंगे करने के बाद में क्या करेंगे अपने SSID अक्सरों डरेंगे पास अपने जो बनाया है बड़ा चुटा ठीक है उसकी नसर आपको वेरिफाई कर लेना होगा गाइज तो गाइज यहां पर देख सकते हैं अपनी SSID फेल करेंगे यहां पर ठीक है मैंने आपको बताया था कि अपने मॉबाइल नमबर या फिर इमेल आडी या फिर आधार नमबर किसी भी एक्स को यहां पर चूज कर लेंगे इस अलट कर लेंगे यहां पर मॉबाइल नमबर का उप्शन से अलट कर रखाया या फिर इमेल कर सकते हैं या फिर आधार का ठीक है यह करने के बाद में यहां पर क्या करेंगे आधार नमबर या email id या mobile number यहाँ पर tap कर देंगा, उसके लिए हम कपे एपसा IS पर क्छी कर देंगी ह scaffold करके होसी submit कर देंगे जैसे आपके पास Submit करने के बाद में आपके पास निए OTP आ जाएगा Watchmek been here, यहां पर open हो जाएगा यहां पर जैसी option open होगा फिर हम उसको validate कर देंगे validate करनी के बाद में आपके पास एक और message जा जाएगा password related तो guys इसको फिर हम क्या करेंगे आँसे SSID को login करेंगे login करनी के बाद में हमें क्या कर लेना होगा यहां पर हम फिर जैसी वह type करेंगे जो password आपके पास message में आया है numerical में उसको यहां पर हम फिल करेंगे फिल करने के बाद में फिर उसका option क्या करेंगे नए password के लिए created आपको फिर से दोबारा old password डाले ना होगा डालने के बाद में हम अन्या password create कर लेंगे फिर वो लोग आट automatic हो जाएगा फिर सिम दोबारा उसको login कर लेंगे तो guys इससी website को login करने के बाद में आपका पोर्टल किस तरह का खुलेगा वो भी यहां पर देख लेते हैं तो guys यहां पर देख सकते हैं SSO portal हमारा open हो गया है यहां पर आपको काफी सारी applications देखने को मिल जाएंगी यहां पर ठीका काफी सारी applications जैसे में से इस स्कूल पर उपर करेंगे तो आपको काफी सारी वाकिन से देखने को मिल रहे हैं आपको कौन कौन से क्या क्या department है उनके अपना फॉर्म प्लाइक कर सकते हैं तो guys मैं तो अपना general category से बढ़ सकता हूं यहांनी हर याना के अधर से लेकर आप तो रस्तान को छोड़कर वाकिया के अधर category वाले general category में माने जाएंगे तो guys इस तरह का interface देखने को मिल जाएगा आपको यह देखने के बाद में हम क्या करेंगे यहां पर यहां पर आपको option देखने को मिल जाएगा recruitment stack to recruitment portal ठीक है यहां पर recruitment portal को नहीं खोलना है आपको recruitment stack to open कर लेना है जैसे मैं इसको tap करकी open करेंगे तो आपके सामें किसी इस तरह का open हो जाएगा साइट का वो मैं आपको देखा देता हूँ डाउलोड करके तो guys इस तरह का interface आपके सामने open हो जाता है यहां पर यह देख पाएंगे यह आने के बाद में आपको यहां पर कुछ एक detail लिखे देखने मिलेगी ठीक है आपको य ठीक है ओपर निचे देखने मिल जाएगा इन इसके desktop side mode में कलने के बाद में पर आपको यहां पर यहां पर option देखने मिल रहा है जैसे कि यहां पर देख भाई हो my recruitment get admit card और यहां पर लिखा में लिखा one time registration यहां तक ठीक है तो guys यहां तक फिर लिखा में लिखा को back to SSO यहा यहां पर क्लिक कर दे जैसे मैं यहां पर क्लिक कर देता हूँ इससे बहले हम OTR ID बनाएंगे ठीक है और फिर इसके बाद में यहां पर देखने पाएंगे home guard volunteer enrollment process फिर हम उसके बाद में apply now पे option क्लिक करके अपना उसमें फोर्म बारेंगे तो guys हम अपनी OTR file complete कर लेते हैं यहां से ठीक है तो guys मैंने यहां पर आपको OTR related form बर रहा हूँ यहां पर ठीक है हम OTR अपनी नई OTR ID कर सकते हैं ठीक है यहां पर हम देख लेंगे आपके सामने इस तरह साइट open हो जाती है जैसी open होगी तो मैं आपको यहां पर दिखा दू है तो yes करें वरना no कर सकते हैं यहां से ठीक है yes or no का option है दो no option दिखाए हो है यहां पर यहां पर अधर states हैं तो no कर दे ठीक है तो आपको इस तरह का interface देखने मिल जाता है अधार number selected यहां पर अपनी जन हाधार number ID number यानि जन अधार ID है वो यहां पर फिल कर दें फिर fetch member कर द में mobile number activate है OCP OTP चला जाता है यदि आपके पास यह नहीं है तो क्या करेंगे यहां पर तो guys मैं आपको थोड़ा जूम करके बता रहा हूं यहां पर देख पाएंगे I want to fix data from आधार ठीक है अपने आधार से करना चाहें तो यहां से टिक करने के बाद में कर सकते हैं आपको guys अपना आधार नमबर यहां पर फिल कर लेना होगा 12 डिजिट का ठीक है यहां पर फिर हम send or TP कर देंगे ठीक है उसके बाद में हम कर सकते हैं यह यह आधार नमबर भी आपके पास available नहीं है तो आपको यहां पर option देखने मिल जाता है इन में से दो या तो यह option चूज करें या फिर यह option चूज करें तो गयज मैं यह वाला option चूज कर लेता हूँ यहां पर ठीक है मैंने आधार का नमबर भी option अठा दिया है यहां से ठीक है हम यहां से क्या करेंगे तो गयज आपको इस तरह का interface देखने मिल जाता है यहां पर line चेक कर सकते हैं मैं जूम करके आपको दिखा देता हूँ यहां पर लिखा है I want to fetch data from SSO profile यहां अपने SSO ID जो बनाई थी उसी ID से यहां पर data ओट कर आ रहा है ठीक है फिर क्या कर सकते हैं यहां पर fetch detail from SSO profile यहां पर जैसे टैप करेंगे इस तरह का interface आपके सामने चल जाता है यह चलने के बाद में इसको थोड़ा से यहां पर जूम किया हुआ था इसको यहां पर चिंज कर लेता हूँ यहां पर आपको देखने को मिल जाएगा मेरा नाम ठीक है यानि मेरा जो नाम था कनेट का नाम वो मैंने फिल कर रखा था वो यहां पर शोकर रहा है यहां पर ओटमेटिक ठीक है आपने मोबाइल अमबर आपकी डेट वर्त क्या थी वो आगी है आपको एमेल आड़ी वो आगी है यहां पर आपने फादर का नाम फिल कर देंगे फिल करने के बाद में थोड़ा सा क्रेंगे यहाँ पर इस तरह से यह करने के बाद में आपको यहाँपर क्या मिले का देखने को आड से ऍाडर कर देखने को entrance करदें यहाँ पर एडर कर देंगे पलीज एंटर फादने में तो शिर्णск इसके बाद में यहां पर इस तरह का इंटरिफिस देखने मिल जाता है ठीक है नेम और आपका रोल न्बर यह यहां पर एक्टिविट नहीं हो जाते हैं तो गाइज आपको अपना आधान नंबर यहां फिल कर लेना है और यहां पर अपना प्रूफ समिट्टर की बिस पर यह से ओल करने के बाद में क्या करेंगे जो अधार काड़ के हमारे पास फाइल है 50-100 के भी प्यूडी फाइल में यहां से हम ब्राउज करके एड कर देंगे जिसे एड करेंगे उसके बाद में OTA verify OTR ठीक है यहां पर verify OTR कर देंगे अपने जो अधार काड़ में मूबाइल नं भी हो जदा बिना OTP किणनुसारी ठीं धत्रभंत है यृह लिदि आपको यहां पर इस तरह खाई rt dipping करना है आपको डाइट इस ही अपने आदार्षर नंबर से और आपको आदार नंबर को लिए करना है क्याता है क्याँ पर अपने अदार्षर नंबर बन ले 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 हमारा OTP बे आ गया है 12, 18, 18, 9. ठीक है है यहां पर हम OTP को उप्शन लिए ह को आपको, यहां पर अपना OTP फिल कर देंगे, इसको मोठे कर लेंके यहां से जैसरह यहां पर फिर paste कर देंगे ठीक है यहां पर जैसे हम paste करने के बाद में पिर क्या option हो गब वो यहां पर देख सकते हैं तो वैज मैंने अपने आधार का जो OTP आया था वो OTP फिल कर दिया फिर यहां पर verify OTP कर देता हूं जैसे हम verify करेंगे उसके बाद में यह वो detail has been verified from आधार सी verify हो चुकी है थोड़ा स्कूल पर उपर करेंगे यहां पर जैसे मैंने आपको बता दा फाद ने में automative fill किया हुआ है यहां पर देखने मिल रहा है और यहां पर date of birth नाम ठीक है और यहां पर अपने mobile number फिल कर देंगे जिस पर हम OTP ले लेंगे ठीक है आपका जो भी next alternative mobile number यहां पर डाल कर सकते हैं और यहां पर क्या करेंगे अपने email ID get email from SSO profile से जैसे इस पर टिक कर देंगे automatic जैसे मैं यहां पर टिक कर देता हूँ automatic टिक करने के बदमार email ID automatic फिल हो जाती है जैसे यहां पर आपको देखने मिल रही है ठीक है mobile number यहां फिल कर देंगे फिर हम यहां से verify OTR कर लेते हैं तो guys मैं verify OTR पर क्लिक कर देता हूँ यहां पर आपको OTP authentication लिखा देखने को मिल जाता है यहां से ठीक है थोड़ा zoom कर लेते हैं यहां पर पूरा नाम देखने मिल जाता है father name, gender option है date of birth का और यहां पर लिखा मिलेगा ठीक है please note that about mention detail will be non editing in one time restriction and application form after OTP verification ठीक है यहां से क्या करेंगे final submit का option देखने मिल रहा है आपको यहां पर ठीक है final submit का option है यहां पर मैं इस पर final submit कर देता हूँ जैसे final submit करांगा उसके बाद में एक OTP चलागा जाएगा अपने जो mobile number फिल किया था उसी पर ठीक है यहां पर OTP को यहां पर मैंने copy कर लिया फिर यहां से मैं paste कर देता हूँ ठीक है यहां पर मैं OTP को paste कर दिया हूँ यहां पर 5 digit का OTP आएगा आपके सामने verify OTP कर देंगे यहां से ठीक है यहां पर time भी चला हूँ है तो गाईज हमारा OTP verified हो चुका है हम OTP OK कर देता है यहां पर आपको देखने को मिल जाएगा OTP authentication registration number यहां पर आचुका है हमारा now you can fill your application form OK ठीक है यहां पर इस तरह का interface आपके सामने देखने को मिल जाता है तो गाईज इस तरह से हमा अपनी OTP ID complete कर सकते हैं यहां हमारी OTP ID बन चुकी है हमारा registration number आ चुका है फिर इसके OK करने के बाद में हम अपना form पर apply कर सकते हैं ठीक है मैंने आपको complete बता दिया है OTP ID हम कैसी create कर सकते हैं तो गाईज इसके बाद में आपको क्या कर लेना है अपनी form पर website पर चले जाता है वहीं पर उसी website पर open हो जाएगी हमारी OK करने के बाद में open होने के बाद में क्या करेंगे back to SSO profile पर पहुँच जाते हैं back to to process profile पर वहां पर जाने के बाद में फिर हम क्या करेंगे अपने form को apply भी कर लेते हैं यह से तो गज़ जो back आगए हैं अपने ओट्यार complete करने के बाद में फिर हम यहीं पर पहुँच जाते हैं apply now के option पर ठीक है apply now वाले option पर पहुँच जाएंगे उस पर पहुँचने के बाद में हमने जो अपने ओट्यार फिल की थी complete उससे लिट यहां पुरा पर लेंड देखने को मिल जाती है बेते दवारा निमन दोनों स्रीनी में से केवल एक स्रीनी ही अवदन कर सकता है यहां पर देख सकता है कंपले रखाव है सिमा गरह के आप प्रयातियों के निवास समंदी योगत है तू जिस सिमा गरह रक्स अदाल की कंपनियों के रिखते हो कि वुरूद अधन करना चाता है उस कंपनी मुखाले से 25 किलो मेटर की पर इदी में आने वाले ग्राम पंजाम खरके अधनिस्तराज सव ग्राम का निवासी उनना चाहिए ठीक है यहां पर देखते हैं अर्बन या फिर बॉर्डर होम गाड़ ठीक है यहां पर दोनों अपसन है आपको जिसको भी करना है जिसमें सी फिल करना आपको बॉर्डर से लिटर या फिर आपको अर्बन से लिटर से लिटर यहां पर मैंने आपको दोनों बताई है ठीक है जिसको भी आफ सलट करना जाए उसको सलट कर सकते हैं आपको जिससे फोम प्लाइ करेंगे ठीक है जैसे मालो अर्बन होम गार का में फोम फिल करूंगा सहर से रटरी यहां पर ठीक है आप एस वीडियो में नेक्ट होली वीडियो की डिस्क्राइश में देँकूंगा यहां प्लाइ ने कर सकते हैं अगली वीडियो में लेगे आपको देखने हो मिल जाए को आपको फोरम कैसे अपलाई कर सकते हैं अब मैंने आपको कम्प्लीट बताए कि अपनी OTR ID कम्प्लीट कैसे कर सकते हैं OTR ID में कम्प्लीट मैंने आपको स्टेब आइस टू सुरु से लाश्ट बाइद बताएए फिर भी आपको कोई डाउट है तो मुझे कॉमेट के जिसे पूछ सकते हैं और में नेक्ट नमस्कार जैहिंद जैवार थैंक यू समझ बाइ बाइ